कोरोना संक्रमण से आज भारत समेत पूरा विश्व लड़ रहा है। देश विदेश में इस बीमारी को खत्म करने और इस बीमारी पर रोक लगाने को लेकर अहम भूमिका निभाई जा रही है। आपको बता दें कि जारी वैश्विक जंग में वैक्सीन के स्तर पर भी भारत की भूमिका महत्वपूर्ण होने जा रही है। पैरासीटामोल और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन दवा की तरह दुनिया के कई देश अब भारत से कोरोना वैक्सीन लेने की उम्मीद कर रहे हैं। कोरोना से जंग में भारत की तरफ से 50 से अधिक देशों को पैरासीटामोल, एचसीक्यू व अन्य दवाइयों की आपूर्ति की गई। आपको यहां बता दें कि भारत में कोवैक्सीन और कोविशील्ड दो वैक्सीनों को मंजूरी मिल चुकी है। इसी तरह दुनिया में कई वैक्सीनें आधिकारिक तौर पर अप्रूव हो चुकी हैं। कई देशों ने तो सरकारी स्तर पर भारत सरकार से संपर्क भी साधना शुरू कर दिया है। यहाँ आपको बता दें कि भारत में वैक्सीन लगने की औपचारिक शुरुआत के माह भर के भीतर भारत सरकार वैक्सीन निर्यात की इजाजत दे सकती है। फिलहाल ये निर्यात सरकारी स्तर पर होगा। भारत सरकार के कहने पर वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां तय मात्रा में दूसरे देशों को वैक्सीन की आपूर्ति करेंगी। इतना ही नहीं, वैक्सीन आपूर्ति के मामले में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत की तरफ से दुनिया में अग्रणी भूमिका निभाने की बात कह चुके हैं। वाणिज्य व उद्योग मंत्रालय सूत्रों के मुताबिक ब्राजील व मैक्सिको जैसे देशों से भारत में निर्मित कोरोना वैक्सीन को लेकर पूछताछ की गई है। कई अन्य देश भारत में औपचारिक तौर पर वैक्सीन लगने की शुरुआत का इंतजार कर रहे हैं। फार्मा एक्सपर्ट प्रमोशनल काउंसिल के अध्यक्ष दिनेश दुआ का कहना है कि वैक्सीन निर्यात को लेकर सरकार के स्तर पर काउंसिल से पूछताछ की गई है। उन्होंने बताया कि मैक्सिको से भी वैक्सीन को लेकर लगातार फोन आ रहे हैं। वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों से संपर्क के लिए आधिकारिक जानकारी मांगी जा रही है। मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक देश में वैक्सीन लगने की औपचारिक शुरुआत के बाद भारत के साथ दोस्ताना व्यवहार रखने वाले देशों में निर्यात की इजाजत दी जा सकती है, लेकिन आरंभ के महीनों में सरकार की निगरानी में ही सीमित रूप से वैक्सीन का निर्यात किया जा सकेगा। यहाँ आपको ये भी बता दें कि वैक्सीन सिर्फ उन्हीं देशों को भेजी जाएगी जिनके लिए सरकार की तरफ से मंजूरी होगी। सूत्रों के मुताबिक वैक्सीन लगने के शुरुआती महीनों में देश में ही अधिकतर वैक्सीन की खपत हो जाएगी। अहम तथ्य ये भी है कि आरंभ में निर्यात की खुली इजाजत मिलने से वैक्सीन की कमी की आशंका बनी रहेगी। हालांकि गत मंगलवार को स्वास्थ्य सचिव ने वैक्सीन के निर्यात पर किसी प्रकार के प्रतिबंध नहीं होने की बात कही थी। बताया तो ये भी जा रहा है कि कोरोना वैक्सीन को लेकर पाकिस्तान भी भारतीय फार्मा जगत से संपर्क की कोशिश में है। नाम नहीं उजागर करने की शर्त पर फार्मा उद्यमी ने बताया कि पाकिस्तानी फार्मा उद्यमी ये चाह रहे हैं कि दुबई तक वैक्सीन पहुंचा दी जाए, फिर वे खुद ही दुबई से पाकिस्तान ले जाने का इंतजाम कर लेंगे। फार्मा उद्यमी ने बताया कि इस प्रकार से कई दवाओं की सप्लाई पाकिस्तान में होती है। आपको ये बता दें कि भारत में कोवैक्सीन और कोविशील्ड दो वैक्सीनों को मंजूरी मिल चुकी है। इसी तरह दुनिया भर में कई वैक्सीनें आधिकारिक तौर पर अप्रूव हो चुकी हैं। लगभग इन सभी वैक्सीनों के डेवलपमेंट के पीछे महिला वैज्ञानिकों की भी अहम भूमिका रही है। अब ये आपको यहाँ जानना चाहिए कि किन किन लोगों की इन सभी वैक्सीनों के डेवलपमेंट में अहम भूमिका रही। भारत में मंजूर हुई भारत बायोटेक निर्मित कोवैक्सीन के डेवलपमेंट में कंपनी की research और डेवलपमेंट विभाग की डॉक्टर सुमति की भूमिका महत्वपूर्ण रही है। जीका और चिकनगुनिया के खिलाफ वैक्सीन बनाने में भी सुमति ने योगदान दिया था और इस बार कोविड के खिलाफ वैक्सीन डेवलपमेंट में वह हैदराबाद बेस्ड कंपनी की कोर टीम में रही। ब्रिटेन की वैक्सीन विशेषज्ञ सारा ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन डेवलपमेंट में प्रमुख भूमिका अदा की, जिसका उत्पादन मंजूरी मिलने के बाद भारत का सीरम इंस्टीट्यूट कोविशील्ड करेगा। ये भी बता दें कि वैक्सीटेक की सह संस्थापक सारा तीन जुड़वा बच्चों की मां है और उनके तीनों बच्चों ने उनकी वैक्सीन के ट्रायल में हिस्सा लिया है। दिन रात वैक्सीन के लिए मेहनत करने वाली सारा की टीम को वैक्सीन बनाने के लिए यूके से 22 लाख यूरो की ग्रांट मिली थी। यहाँ ये भी बता दें कि मैरीलैंड में मुख्यालय रखने अमेरिकी वैक्सीन डेवलपमेंट कंपनी नोवावैक्स में अग्रणी मॉलिक्यूलर वैज्ञानिक के तौर पर नीता ने भूमिका निभाई है। उनकी वैक्सीन टीम को पूरी तरह महिला टीम बताया गया। हालांकि उनकी टीम द्वारा डेवलप वैक्सीन अब भी ट्रायल के अंतिम चरण में है, लेकिन इस वैक्सीन को अनूठे आइडिया पर बेस्ड बताया गया है। जीनियस कही जाने वाली नीता गुजरात के एक गांव से ताल्लुक रखती हैं। उनके पिता टीबी के शिकार थे और बचपन से ही उन्होंने डॉक्टर बनना तय किया था। हंगरी के इस महिला वैज्ञानिक का नाम फाइजर और बायोएनटेक की वैक्सीन के पीछे रहा है। क्लिनिकल ट्रायलों में पचानवे फीसदी असरदार पाई गई इस वैक्सीन के लिए कैटलिन की भूमिका ये रही कि जब आरएनए तकनीक को वैक्सीन के लिए अव्यवहारिक आइडिया माना जा रहा था, तब छियासठ वर्षीय कैटलिन ने इसकी वकालत अपने करियर की शर्त पर की और कामयाबी ये कि यही वैक्सीन दुनिया भर में अग्रणी साबित हुई। जूम मीटिंग्स में 650 लोगों की टीम के साथ हर वक्त जुड़कर दिन रात वैक्सीन बनाने में जुटी रही कैटलिन पहले एचवीपी और न्यूमोकोकल वैक्सीन की research में भी शामिल रही हैं। बायोएनटेक में मुख्य चिकित्सा अधिकारी और जर्मन बिजनेस वुमेन ओजलेम और उनके पति उगुर सहीन दोनों ही उस वैक्सीन के पीछे रहे जो उनकी कंपनी और फाइजर ने मिलकर डेवलप की। अमेरिका और यूके में इस वैक्सीन को मंजूरी मिली, जिसके पीछे तीन दशकों की काबिलियत और करीब 10 महीनों की अथक मेहनत रही। मैरीलैंड में स्वास्थ्य के नेशनल इंस्टीट्यूट स्थित वैक्सीन research सेंटर में वायरोलॉजिस्ट अफ्रीकी अमेरिकी डॉक्टर किज़मेकिया कोरोना के खिलाफ बनी टीम में अग्रणी वैज्ञानिक हैं। इस सेंटर को कोविड 19 के खिलाफ वैक्सीन बनाने के लक्ष्य से बनाया गया। कोविड 19 के खिलाफ दो वैक्सीनों के लिए बायोटेक कंपनी मॉडर्ना के साथ किज़मेकिया की टीम ने काम किया। अमेरिका में मॉडर्ना और एनआईएच के फेज तीन ट्रायलों की प्रमुख रही डॉक्टर लीसा का टाइम पत्रिका ने उनके बेहतरीन वैक्सीन डेवलपमेंट के लिए कोट किया था। एम्स्टर्डम की यूनिवर्सिटी के वायरोलॉजी विभाग में प्रोफेसर डच वैज्ञानिक हैनेक जॉनसन एंड जॉनसन की जेनसेन वैक्सीनों के कार्यक्रम और वायरल वैक्सीन खोज के लिए ग्लोबल हेड है। एचआईवी की वैक्सीन पर research जारी रखते हुए नीदरलैंड में कोविड वैक्सीन डेवलपमेंट ट्रायलों में सत्तावन वर्षीय हेनेक महत्वपूर्ण रही। एलेना एक रूसी वैज्ञानिक है और मॉस्को की यूनिवर्सिटी में मेडिसिन के क्लिनिकल research केंद्र में डायरेक्टर है। वहीं रूस में वैक्सीन डेवलपमेंट के लिए एलेना ही मुख्य रिसर्चर रही है। यहाँ आपको ये भी बता दें कि दुनिया में कोरोना से संक्रमित लोगों की कुल संख्या आठ करोड़ तिरानवे लाख इकसठ हजार पाँच सौ आठ हो गई है। इस वायरस से अब तक उन्नीस लाख बाईस हजार दो सौ आठ लोगों की मौत हो चुकी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से संक्रमित छह करोड़ चालीस लाख तीस हजार तीन सौ बासठ लोग ठीक हो चुके हैं। अमेरिका, भारत और ब्राजील में कोरोना वायरस के संक्रमण के सबसे ज्यादा मामले आए हैं। अमेरिका में संक्रमण के कुल मामले करीब 2.25 करोड़ तक पहुंच चुके हैं। अमेरिका में कोरोना वायरस के संक्रमित मरीजों की संख्या दो करोड़ चौबीस लाख छप्पन हजार नौ सौ दो के पार चली गई है, जबकि अब तक वहां तीन लाख अठहत्तर हजार एक सौ उनचास लोगों की जान जा चुकी है।